क्या कभी किसी ने ये आ, सुना कि addiction भी एक दिमागी बीमारी है? Substance use disorder, okay, bipolar disorder, schizophrenia, schizoaffective disorder, anxiety issues, personality disorder, ये सब दिमागी बीमारियां हैं, ठीक है। बेसिकली ये लिखने का जो पर्पस है वो ये है, जैसे कुछ दिन पहले भी हमने यहाँ पे बोर्ड पे लिखा था कि ऐसी कौन से साइन और सिम्टम, ऐसी कौन सी चीज़ें हमें हमारे पेशेंट में, लव्ड वन में दिखी कि हमें हॉस्पिटल आना पड़ा, ठीक है। सो डब्ल्यू एच ओ ने एक मॉडल क्रिएट किया है जिस पे दिमागी बीमारियों का इलाज होता है। मतलब मोर और लेस ये दिमागी बीमारी की डेफिनेशन है और ये साइन सिम्टम है जो हमारी लाइफ में हमें इस बीमारी के होने के कारण, ठीक है। डब्ल्यू एच की specially addiction primary, chronic, progressive और फेटल डिजीज है। प्राइमरी से आप क्या समझते हैं? जन्मांतरु। That means हमारे कुछ इस तरह से बना है कि वो प्रीडिस्पोज्ड है कि उसको ये बीमारी हो सकती है। जीन्स, जेनेटिक। ठंड लग रही है तो ये बंद कर दो इसे, हाँ उसको भेज दो, ठीक ठीक है। That is the meaning of primary. जैसे डायबिटीज एक प्राइमरी इलनेस है, that means हमारी बॉडी का जो मेडिक मतलब जो कंडीशन है, कल को फ्यूचर में जाके हमें डायबिटीज होने के चांसेस हैं, ठीक है। Second is chronic. Chronic long term illnesses जैसे कैंसर, हाइपरटेंशन, डायबिटीज, ठीक है। प्रोग्रेसिव जो बढ़ती रहती है, जैसे अगर दो हार्ट अटैक आ गए तो डॉक्टर्स कहते हैं कि तीसरा फेटल जानलेवा हो सकता है। बीमारियों की स्टेजेस होती हैं, जैसे कैंसर की स्टेजेस होती हैं, तो हमारे इलनेसेस में मोस्टली चार स्टेजेस होती हैं, जिसमें कहते हैं चौथी स्टेज में इलाज पॉसिबल नहीं रहता। Then फेटल डिजीज मतलब जानलेवा, अगर addiction है तो ओवरडोज से डेथ हो सकती है, नशे की हालत में एक्सीडेंट हो सकता है, डिप्रेशन के केस में सुसाइड हो सकता है, झगड़ा हो सकता है। तो ये फेटल डिजीजेस हैं और ये भी ब्रैकेट में डब्ल्यू एच ओ ने लिखा है if untreated, अगर इनका इलाज ना हो तो।
ओके, मोस्टली क्या होता है जब फैमिलीज आती हैं तो सबसे पहले तो शरीर, वाइटल्स आर इम्पोर्टेंट। तो अक्सर सुबह शाम तक जब राउंड्स होते हैं और डॉक्टर शाम को जब डिस्कशन करते हैं और हर पेशेंट को डिस्कस किया जाता है, उसका केस डिस्कस किया जाता है, तो जो सबसे चैलेंजिंग चीज़ डॉक्टर के लिए होती है वो ये होती है कि लिवर की कंडीशन क्या है। क्योंकि लिवर क्या काम करता है, लिवर हमारे शरीर की छन्नी है, सारा कुछ लिवर के जरिए हमारे शरीर में जाता है। तो एक दिमाग के डॉक्टर के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है कि अगर हमारे पेशेंट का लिवर कॉम्प्रोमाइज्ड है तो मैं ये दवाई दे सकता हूँ, ये नहीं दे सकता हूँ। ठीक है। और आज भी यही डिस्कशन हो रही थी कि जो हमारे न्यू पेशेंट्स हैं आ, उनका जो लिवर का स्टेटस है वो बहुत खराब हो चुका है, यानी कि अब थोड़ी स्टेज और बढ़ी तो इलाज ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल हो जाएगा, क्योंकि एक साइकेट्रिस्ट को भी दवाइयाँ इस्तेमाल करनी है, है ना। जैसे आपके बच्चे का स्टेट लिवर कॉम्प्रोमाइज्ड है। सो ये बीमारी का मॉडल है वो है bio disease, psycho disease, socio disease, spiritual disease. अब बायो क्या है? शरीर, फिजिकल, इसमें आपका ब्रेन आ जाता है क्योंकि ब्रेन भी शरीर का हिस्सा है। ब्रेन डिसऑर्डर मीन्स अब आपके दिमाग के केमिकल सही तरीके से संतुलन में काम नहीं कर रहे, आपका जो सोचना है अब वो ठीक तरह से काम नहीं कर रहा। लिवर वेरी वेरी चैलेंजिंग, इस चीज से तो हर साइकेट्रिस्ट भी डर, स्पेशली अल्कोहलिक्स जो होते हैं, जिनको अल्कोहल एडिक्शन है, शराब पर जो डिपेंडेंट है, उसमें सबसे ज्यादा जो खतरनाक चीज है कि लिवर कॉम्प्रोमाइज हो जाता है। खाना, ये सारा फिजिकल है। तो क्या आपको लगता है कि आपके पेशेंट का बायो पार्ट अफेक्ट हुआ है? भी क्लेनलीनेस सब कुछ है सबका। पेशेंट्स क्या सोचते हैं, आपको लगता है it is affected? Right. Psycho, अब ब्रेन क्या करती है? ब्रेन सोचती है। हमारी जो फीलिंग्स हैं वो ब्रेन से आते हैं, हमारे जो इमोशंस हैं वो ब्रेन से आते हैं। हम जैसे बिहेव करते हैं, उठते बैठते बोलते, कैसे हम जिंदगी बिताते हैं, सब कुछ ब्रेन से आता है। तो अगर ब्रेन खराब हो जाएगा, हमारे थॉट्स ठीक रह सकते हैं, हमारी सोचें भी बीमार हो जाएंगी, हमारे मूड खराब हो जाएंगे, केमिकल ऊपर नीचे जाएंगे तो मूड भी ऊपर नीचे जाएंगे, हमारी फीलिंग्स, इमोशंस, बिहेवियर सब बीमार हो जाएंगे। क्या ये सब हमने अपने पेशेंट्स में देखा?
जैसे कुछ पेशेंट बिल्कुल ना उम्मीद हुए हुए हैं, नेगेटिव, अब तो जिंदगी खत्म है, पी पी के ही मर जाओ, सुसाइडल थॉट होने, बीमार थॉट हो गए मतलब, ठीक है। तीसरी चीज है, हमारे रिश्ते खराब हो जाते हैं। हमारी बीमारी के लक्षण कुछ ऐसे हैं जिसमें झगड़ा है, शक है, इमोशंस नहीं रहते, अटैचमेंट नहीं रहती, तो जो हमारे आसपास लोग रहते हैं वो भी अफेक्टेड हो जाते हैं। तो हमारी बीमारियों में रिश्ते खराब होते हैं। अब अगर हमारा दिमाग सही तरीके से काम नहीं कर रहा तो हम अपना काम भी ठीक तरह से नहीं कर पाएंगे। हमारी अगर कोई स्टूडेंट है तो उसकी पढ़ाई अफेक्टेड होएगी, अगर कोई जॉब करता है तो उसकी जॉब अफेक्टेड होएगी। रेपुटेशन, इज्जत, अगर addiction का पेशेंट है तो उसको लेबल लग जाएगा, नशा करने वाला, नशेड़ी। अगर हमारा कोई मेनिया में पेशेंट है जिसका डोपामिन केमिकल इतना बढ़ा हुआ है कि वो बहुत गुस्सा कर रहा है, तो सबको लगेगा ये गलत इंसान है, इसका कैरेक्टर खराब है, ये जानबूझ के ऐसी चीजें कर रहा है, ये गंदा इंसान है। अब दुनिया को नहीं पता कि उसके दिमाग का जो केमिकल है वो इतना बढ़ चुका है, वो इस तरह की हरकतें कर रहा है। तो हमारी जो रेपुटेशन है, इज्जत है, वो भी बीमार हो जाती है। मनी ऑफ कोर्स लॉस, अगर कोई पेशेंट है नशे में वो एक्सीडेंट कर देता है तो आपको गाड़ी ठीक करानी पड़ती है, नुकसान। कोई पुलिस केस हो जाए, कोई कोर्ट जाए, झगड़े हो जाए, घर में तोड़ फोड़ हो जाए, या आपका बीमारी की वजह से जॉब चला जाए, हर चीज़ में फाइनेंशियल लॉस भी होता है। फिर आ गया स्पिरिचुअल। हर इंसान के अंदर एक आवाज़ आती है, गलत है, सही है, ये करो, ये नहीं करो। हम सब अपने घर में, अपनी सोसाइटी में वैल्यूज साथ बड़े होते हैं, संस्कार होते हैं, हमारे एथिक्स होते हैं, अंदर की एक आवाज़ आती है। जैसे हम बोलते हैं कि इसको कुछ महसूस नहीं होता, इसको पता नहीं चलता, बाप बूढ़ा है, बच्चे हैं, बीवी है, इस इस तरह की हम चीज़ें पेशेंट को बोलते हैं। तो क्या आप लोग इन सारी चीज़ों से अग्री करते हैं कि इसीलिए हम यहाँ बैठे हैं? ये पहला स्टेप है। पहला स्टेप ये है कि ये बीमारी है और ये सब इसके लक्षण हैं और हम अब को लेकर आए हैं या चीजों की वजह से उसको बातें, उसे गलत भी बोलते आए हैं, उससे नफरत भी करते आए हैं, उसको कोसते भी आए हैं। अच्छा, फिर उसके साथ साथ हम समझाते भी आए हैं, मगर यहाँ पे आके पता लगा कि समझ ही तो अगर समझ बीमार हो, नहीं होती तो फिर वो यहाँ पे होता ही नहीं। तो सबसे पहले परिवार को बैठकर यहाँ पर ये चीज को एक्सेप्ट करना पड़ता है कि depression is a disease, addiction एक दिमागी बीमारी है, बाइपोलर डिसऑर्डर एक दिमागी बीमारी है, अगर कोई पेशेंट को आवाज़ें सुनाई दे रही हैं वो दिमागी बीमारी है, अगर उसको चीज़ें दिख रही हैं वो दिमागी बीमारी है। और जो हम पहले सोचते थे किसी ने कुछ कर दिया, कोई आत्मा अंदर आ गई, नज़र लग गई, वो सब नहीं होता। क्या फिर तो अगर किसी का ब्लड प्रेशर बढ़ता तो फिर हम उसके लिए भी बोले कि उसको नज़र लग गई इसीलिए उसका बीपी बढ़ गया, किसी ने कुछ कर दिया इसलिए उसको शुगर हो गई। अब जिस तरह से हम हर बीमारी को साइंटिफिक नज़रों से देखते हैं, उसी तरह हमें इन बीमारियों को भी साइंटिफिक नज़रिए से देखना पड़ेगा, अदरवाइज हमें इलाज नहीं मिलेगा। और अपने लव्ड वन को एक पेशेंट मानना शुरू करना पड़ेगा, क्योंकि अब जब आप हॉस्पिटल में आए हो तो आप एक एक्यूट स्टेज में, एक सीरियस स्टेज में लेकर आए हो। कुछ खुद आए हैं, थोड़ा सा वो परेशान हो रहे हैं, कुछ पेशेंट्स को लेकर आए हैं, और पेशेंट्स के अंदर ये शारीरिक प्रॉब्लम, ये सब प्रॉब्लम चल रही है, ये सिम्टम है। तो हमारे पेशेंट ने हमारे साथ अच्छी तरह बिहेव नहीं करना, क्योंकि उसका बिहेवियर बीमार है। अगर वो अंदर से दुखी है तो वो बाहर के अपनी माँ को, बीवी को, बच्चे को गले नहीं लगाएगा। अगर उसे क्रेविंग हो रही है, तोड़ बज रही है, तो उसका मूड खराब होगा। तो कमरों में यहाँ पर आपको अपने पेशेंट के साथ कोई अच्छा हेल्दी एक्सपीरियंस नहीं होने वाला। या तो वो चुप करके बैठ जाएगा, या जब उसे क्रेविंग होगी तो वो बाहर निकलना चाहेगा। बाहर निकलने के लिए वो आपको धमकी भी दे सकता है, आपके सामने रो भी सकता है, कस्में वादे भी कर सकता है, क्योंकि वो अंदर से परेशान है। तो ये सारी चीज़ों घर में भी होती हैं, मगर घर में हमें पता नहीं होता बीमारी है, तो कभी तो हम डर के मारे उसे करने देते हैं जो वो करता है। घर में हम डर जाते हैं, हम ही बीमारी को बढ़ावा देने लगते हैं। तो ये सारी जो चीज़ें हैं, ये जब तक फैमिली नहीं समझेगी तब तक हम भी ज़्यादा अच्छा रिजल्ट ट्रीटमेंट में नहीं दे पाएंगे, क्योंकि बिल्कुल एक डिफरेंट माइंड के साथ हमारा दिमाग भरा हुआ है डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों के, रॉन्ग बिलीफ सिस्टम के साथ, अनहेल्दी।
एज इस चीज को एज शारीरिक बीमारी नहीं देख रहे। तो सबसे पहले तो जिस इंफॉर्मेशन के साथ आप दिमाग के अस्पताल में आए हैं, अपने दिमाग को खाली करो। अब ग्लास में जो पानी है वो गंदा हो गया है, अगर साफ पानी भरना है तो उस पानी को पहले फेंकना पड़ेगा। तो जो जो आप सोचते थे वो सब साइड पे रख के ये न्यू इंफॉर्मेशन अपने दिमाग में डालो कि you are sitting in a hospital. Hospital में बीमार इंसान आता है, गंदा इंसान नहीं आता। तो आपका जो पेशेंट है, जो भी वो कर रहा है, जैसे आप कह रहे हो तकलीफ हो रही है, वो क्यों कर रही है, अगर वो बोल सकती, एक्सप्रेस कर सकती, अगर उसका दिमाग का ये वाला हिस्सा अच्छी तरह से काम कर रहा होता तो वो आपके साथ बैठ के बताती कि दीदी मुझे तकलीफ हो रही, ठीक है। अगर हमारा पेशेंट ये बोल सकता कि मुझे क्रेविंग हो रही है, मुझे तोड़ बज रही है, तो वो अग्रेशन नहीं शो करता, उसको तक तकलीफ होती तो वो बता पाता ना। तो ब्रेन डिसऑर्डर्स जो होते हैं उनका जो नेचर ही कुछ ऐसा है, अजीब मतलब चीज है। फिर दिमाग में केमिकल्स हैं, हमें नहीं पता चलता, हमें पता नहीं चलता कि एकदम क्या हो गया, अच्छा भला इंसान था, ये ऐसे क्यों करने लगा, ये पति क्यों बदल गया, ये बेटा क्यों बदल गया। फिर हम बचपन में जाते हैं, बड़ा अच्छा था जी, नजर ही लग गई, कई तो बोल देते हैं शादी के बाद ही हो गया। तो हम ये डिफरेंट डिफरेंट चीजें अपने दिमाग में सोचते रहते हैं क्योंकि हम इस चीज से अनअवेयर हैं, अनजान हैं कि ये दिमागी बीमारियां हैं। आप थोड़ा समझ पाए सर? कुछ आप जो पूछना चाहते हैं, शेयर करना चाहते हैं? अब ये सिम्टम्स कुछ कुछ या कईयों के ज्यादा हैं फैमिली में। अब डब्ल्यू एच ओ कहता है ये प्रोग्रेसिव बीमारी है, तो अगर सेकंड स्टेज में पांच सिम्टम है तो थर्ड स्टेज में कितने हो जाएंगे? हाँ, don't take it like that, बढ़ेंगे। तो अगर हम पेशेंट का इलाज नहीं कराएंगे तो फिर बीमारी प्रोग्रेस करेगी, तो हर चीज में और नुकसान होंगे। That is why treatment is important. Rahul sir, हाँ जी सर, कुछ भी आप शेयर करना चाहते
इसका सीक्वेंस ऑफ एक्शन क्या होगा?
जैसे मान लो बीमारी तो है, मान लिया, अब उसका सीक्वेंस ऑफ एक्शन as a family.
जैसे मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कि अगर कुछ ऐसे खाने मैंने खाए जिस गया, मेरा डाइजेस्टिव सिस्टम अपसेट हो गया, तो पहले क्या ठीक किया जाएगा, मेरा जो खाना पीना है या पहले मैं पेट को नॉर्मल करूँगी? तो इसी तरह से जो ब्रेन है, जो शरीर है, जो हार्डवेयर है, उसका ट्रीटमेंट होगा दवाइयों के साथ। जो साइंटिफिक एक्सपर्ट्स ने दवाइयाँ बनाई हैं, अगर उसके केमिकल बढ़े हुए हैं तो उनको ठीक किया जाएगा, घटे हैं तो उसको ठीक किया जाएगा, स्टेबलाइज किया जाएगा। ठीक है, जो मत है, जो ब्रेन है, that is body, I can touch it, और आप केमिकल्स को असेस कर सकते हो विद टेस्ट। जो माइंड है उसको आप छू नहीं सकते। माइंड हमारी एक सोच है, सोच हमारी बचपन से लेकर आज तक बनी है। माइंड ट्रेनिंग से सीखता है, बचपन से ही हमारी ट्रेनिंग होती है हर चीज की। हमने सिलाई कढ़ाई सीखनी है, उसकी ट्रेनिंग होएगी। हमने नहाना धोना सीखना है, उसकी ट्रेनिंग हुई। सो माइंड के लिए कोई कैप्सूल नहीं है कि ये कैप्सूल खाओ और आप पढ़ाना सीख जाओगे, ये कैप्सूल खाओ आपको मैथ्स आ जाएगा। सो माइंड ट्रेनिंग से सीख, अ, च-, होता है। So the treatment is medicine. पहले हम बॉडी को स्टेबलाइज करें, फिर हम पेशेंट के माइंड पे वर्क करें, उसकी सोचों पे वर्क करें, क्योंकि क्रेविंग भी एक सोच है। नशे की सोच आई और हमने जाके कर लिया। हम एकदम जाके, क्योंकि अभी पेशेंट बीमार है, क्योंकि उसका मत वाला हिस्सा काम नहीं कर रहा, तो जैसे ही सोच आएगी वो नशा करेगा। बट जब हम ट्रीटमेंट में आएँगे, जब उसका प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स मत वाला हिस्सा खुलना शुरू हो जाएगा, तो उसका सोचना भी शुरू हो जाएगा, उसको राइट और रॉन्ग धीरे-धीरे पता चलना शुरू हो जाएगा। जैसे आप वो अपना एग्जाम्पल रिपीट करिए मैम, आप आज अभिनव को मिल के आए और उसने आपको क्या कहा? इनका बेटा कल ही गया है, पीछे बैठे हैं। हाँ जी, शेयर करो, मे बी आपकी बात इनको हेल्प करेगी। किस स्टेट में आया था, क्यों लाए थे आप हॉस्पिटल?
अ,
उसको अजीब अजीब सोचें आ रही थी, ठीक है,
हाँ जी। उसको उसके थॉट प्रोसेस था जिसकी वजह से वो कोई चीज खा पी भी नहीं सकता था।
ठीक,
उसको हर खाने वाली चीज में कुछ ना कुछ लगता था कि मैं किसी इंसान को खा रहा हूँ।
और उसको जैसे नेबर्स की वॉइसेस आती थी जिसको वो फॉलो करता था, मतलब वो उसको प्रेशराइज करते थे, उसको दबाव डालते थे, तो जैसे वो बोलते थे उन जो जो उसको महसूस होता था उसी अकॉर्डिंग वो चलता था।
ठीक है। सो ये उसके ब्रेन की बीमारी के सिम्टम थे, ठीक है।
हाँ जी।
फिर यहाँ पे तकरीबन कितने दिन का इलाज हुआ?
यहाँ पे वो दस दिन रुका।
टेन डेज रुका, ठीक है। तो आज आप अपने बेटे को वहां मिलने गए तो उसने आपको क्या कहा?
तो मैम उसने मेरे से अपने वहाँ पे जो एक्टिविटीज़ हैं वो बिल्कुल अच्छे से पॉइंट टू पॉइंट मेरे से शेयर की।
ठीक है, और
तो वो इजीली खाना पीना हो रहा उसका अच्छे से। मतलब आज
आपकी और आपके हस्बैंड के लिए उसने क्या कहा?
उसने मेरे को ये बोला कि पापा को भी ट्रीटमेंट, आपको भी ट्रीटमेंट की जरूरत है।
अब जो दस दिन पहले इतनी अजीब अजीब बातें कर रहा था और ट्रीटमेंट के लिए पूरी तरह से रेडी भी नहीं था, अनकंफर्टेबल था, आज उसके मत इतनी खुली कि वो देख पा रहा है कि मेरे फादर भी अल्कोहलिक हैं और उनको इलाज चाहिए। शायद इतने सालों से हमारे साथ रहते रहते बीमार। Now what does this mean? कि उसकी मत खुल रही है, उसको इंसाइट आ रही है, उसको दिखना शुरू हो गया। इसी को कहेंगे ना, ब्रेन डिसऑर्डर के साथ आप आए थे, आपने ट्रीटमेंट में एंटर किया, दवाइयां अंदर गई, सब चीजें हुई, ठीक है, और अब उसका ब्रेन डिसऑर्डर से ऑर्डर की तरफ जा रहा है।
आना है आपने आगे?
एनिमल ब्रेन से हम इंसानी ब्रेन की तरफ मूव कर।